हेलो स्टूडेंट, लास्ट वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन तक सॉल्व किए थे। अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर एट से स्टार्ट करते हैं। Two tables A and B are given below. Draw graph for quantities shown in the table and find out whatever y2 minus y1 upon x2 minus x1 is constant. Constant है या नहीं ये भी हम लोग को सॉल्व करके फाइंड करना है। इसमें टेबल वन क्या है, radius of circle in centimetre, perimeter of circle. ठीक है, तो अभी फॉर्मूला में वैल्यू पुट करके हम लोग इसका वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। इसका ग्राफ ड्रॉ कर लेती हूँ पहले। ठीक है, तो पहले टेबल ए का हम लोग ग्राफ ड्रॉ कर लेते हैं। ठीक है, अब ये इसको ले लेते हैं एक्स एक्सिस और ये हो गया हमारा वाई एक्सिस। एक्स एक्सिस में हम लोग क्या ले रहे हैं, रेडियस ऑफ सर्कल। तो एक्स एक्सिस में यहाँ क्या लिखेंगे, रेडियस ऑफ सर्कल। ठीक है, सेंटीमीटर में है तो ब्रैकेट में लिख देंगे इन सेंटीमीटर। वाई एक्सिस में क्या ले रहे हैं, पेरीमीटर ऑफ सर्कल। तो वाई एक्सिस में यहाँ पे लिखेंगे पेरीमीटर ऑफ सर्कल। किसमें है, two pi r, two pi r in centimetre. ठीक है, अब इसके बाद इसको ड्रॉ करते हैं। Radius of circle two four pi है। ठीक है, पहले हम लोग इसको ड्रॉ कर लेते हैं। एक्स एक्सिस में रेडियस ले रहे हैं two four six eight ten, ये तो यहाँ पे तो ज़ीरो हो गया। इसको ले लेते हैं two four six eight and ten. ठीक है, अब नेक्स्ट में हम लोग वाई में लेंगे। वाई में क्या है, four pi eight pi, four pi eight pi twelve pi sixteen pi and twenty pi. अब इसमें ड्रॉ कर लेते हैं टू, टू में क्या है फोर, फोर में एट पाई, सिक्स क्या है ट्वेल्व पाई, एट क्या है sixteen pi and ten is twenty pi. अब स्केल की हेल्प से इसको ज्वाइन कर लेते हैं।
ठीक है, तो ये हम लोग का ग्राफ रेडी है। इसमें हम लोग को ओनली ग्राफ बनाने बोला था, हम लोग ग्राफ बना लिए। ठीक है, अब इसमें क्या है, इसमें नेक्स्ट सॉल्व क्या करना है, Y two, Y two minus Y one and X two minus X one. तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे Y two Y one X two X one का वैल्यू ऑलरेडी गिवन है। ठीक है, तो वाई टू क्या है, eight pi, Y one four pi, X two four, X one two, eight minus four four pi, four minus two two, two one जा टू, टू टू जा फोर, आंसर क्या आ रहा है टू पाई। नेक्स्ट है table number B. Table number B में भी स्ट्रेट लाइन ही क्या होगा, ड्रॉ, अ, ग्राफ में स्ट्रेट लाइन ही बनेगा। बस इसमें क्या है, टेबल बी लिख देंगे और यहाँ पे क्या है, radius of circle in centimetre, यहाँ क्या था पेरीमीटर ऑफ सर्कल, यहाँ पे वाई एक्सिस में क्या लिखेंगे, area of circle. Y axis के लिए जब बनाएँगे तो यहाँ पे लिखेंगे एरिया ऑफ सर्कल और यहाँ पे क्वांटिटी चेंज हो जाएगी। यहाँ पे क्या है, pi, four pi, nine pi, sixteen pi and twenty five pi. ठीक है, तो यहाँ पे नाइन ट्वेल्व सिक्सटीन ये हो जाएगा, sorry four nine sixteen twenty five और one two three four five. यहाँ पे हम लोग टू फोर सिक्स एट लिए थे, यहाँ क्या हो जाएगा one two three four and five. तो आप लोग I hope इसको ड्रॉ कर सकते हैं। ये भी क्या है, स्ट्रेट लाइन बनेगा। अब इसमें हम लोग पहले इसमें इंपॉर्टेंट जो है इसको फाइंड कर लेते हैं। क्या है, Y two minus Y one, X two minus X one. ठीक है, four pi minus pi, two minus one. ठीक है, यहाँ पे X one, X two, Y one, Y two की वैल्यू हम लोग ले लिए हैं। अब फॉर्मूला में वैल्यू पुट करके सॉल्व कर लेते हैं। फोर पाई माइनस पाई क्या हो गया, three pi, two minus one one. तो आंसर क्या आ गया, three pi and two pi. तो equation one and two is known that Y two minus Y one upon X two minus X one are not constant on both table. इसमें क्या बोल रहा है कि ये जो Y two minus Y one upon X two minus X one है, ये दोनों टेबल में कांस्टेंट नहीं है। इसमें क्या है, टू पाई है और इसमें थ्री पाई, इक्वल नहीं है। तो इसमें से हम लोग को यही पता चलता है। क्वेश्चन नंबर एट में बस इतना ही करना था। I hope आप लोग को समझ में आया होगा। आप क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। Question number nine, the temperature, the temperature data for a particular day in a city are shown in a graph. Answer the following question based on the graph. ये क्वेश्चन नंबर नाइन का ग्राफ है। इस ग्राफ के बेस पे हम लोग को क्वेश्चन का आंसर देना है। What was the city temperature at six A M? Six A M में टेम्परेचर क्या था?
ठीक है, कितना है? ट्वेंटी फाइव, तो आंसर इज ट्वेंटी फाइव। ठीक है, सिक्स ए एम में टेम्परेचर कितना है? सिक्स ट्वेंटी फाइव है, तो ट्वेंटी फाइव लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was the city temperature at three P M in the afternoon. Three P M बोला तो थ्री पी एम में कितना है, कौन से में डॉट पे आ रहा है? इस डॉट पे, ठीक है, और ये डॉट थर्टी डिग्री पे आ रहा है, ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? Thirty degree. नेक्स्ट है question number three, at what time was the temperature thirty degree Celsius. कौन से टाइम पे थर्टी डिग्री सेल्सियस था? कौन से टाइम पे था? थ्री ओ क्लॉक, ठीक है, थ्री पी एम भी लिख सकते हैं, थ्री ओ क्लॉक भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, what would have been the temperature at twelve midnight. Twelve midnight बोला, ठीक है, तो ट्वेल्व मिडनाइट में टेम्परेचर क्या था? ये हो गया ट्वेल्व मिडनाइट, ठीक है, सॉरी ये है ए एम होता है ना मिडनाइट को, तो ट्वेल्व में कितना है टेम्परेचर? ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे क्या ले लेंगे? Twenty five degree Celsius. Next है fifth number, what was the temperature at nine P M in the night. Nine P M in the night बोला, ठीक है, नाइन पी एम में कितना है? Nine P M is also twenty five degree, तो नाइन पी एम में भी क्या है? ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस। तो क्वेश्चन नंबर नाइन बहुत ईजी था, इसमें हम लोग को ओनली ग्राफ देख करके टेम्परेचर बताना था। अब क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है। The pollution level of a city were monitor throughout a day, the pollution level are shown in the graph. Answer the following question based on the graph. ये क्वेश्चन नंबर टेन का ग्राफ है, इस ग्राफ के बेसिस पे हम लोग को क्वेश्चन का आंसर देना है। First question is, what was the pollution level at eight in the morning. Eight in the morning pollution level क्या था, ठीक है, मॉर्निंग में, तो मॉर्निंग में कितना है? एट, तो वो यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, तो इस, इसको क्या ले लेंगे? फाइव फाइव का डिफरेंस है ना, और ये इस प्लेस में आ रहा है, तो इसको क्या ले लेते हैं? One eighty P P M, P P M में है ना, इसलिए वन एट्टी पी पी एम लेंगे। Eight o'clock one eighty P P M. At what time was the highest pollution level recorded. Highest pollution level किस टाइम पे रिकॉर्ड हुआ? हाईएस्ट क्या है ये, और टाइमिंग क्या है? वन ए एम, तो क्या लिखेंगे? At one o'clock. What was the, what was the pollution level in the afternoon at four o'clock. Four o'clock में पॉल्यूशन लेवल कितना था?
फोर ओ क्लॉक आफ्टरनून बोला, ठीक है। तो आफ्टरनून क्या होता है? पी एम। तो पी एम के टाइम पे कितना हो रहा है? वन फिफ्टी। तो यहाँ पे क्या ले लेंगे? One fifty P P M. Next question है, what was the change in pollution level from twelve o'clock noon at six o'clock in the evening. Twelve o'clock noon से लेके सिक्स ओ क्लॉक के बीच में कितने का डिफरेंस है, ठीक है। ये ट्वेल्व ओ क्लॉक है और ये सिक्स ओ क्लॉक, तो ट्वेल्व में कितना है? ट्वेल्व में अराउंड टू थर्टी और सिक्स ओ क्लॉक में कितना है? वन फिफ्टी। तो माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा? एट्टी पी पी एम, ठीक है, एट्टी पी पी एम आ रहा है। अब नेक्स्ट फिफ्थ नंबर है, by how much did the pollution level decrease from one o'clock at night to four o'clock in the morning. One o'clock से फोर ओ क्लॉक के बीच में कितना डिक्रीज हुआ है क्या pollution level? One o'clock to four o'clock morning बोला, ठीक है, मॉर्निंग। तो फिफ्टी का टू फिफ्टी था, टू हंड्रेड हुआ, तो कितने का डिफरेंस है? फिफ्टी पी पी एम का। तो क्या लिखेंगे? फिफ्टी पी पी एम। तो चैप्टर सेवन ग्राफ हमारा कंप्लीट हो गया है। I hope आप लोग को ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो आप लोग वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर है एट बैंकिंग एंड टैक्सेशन हम लोग रीड करेंगे। Thank you.